हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे coaching Fobs and educational institute के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आज की ये वीडियो Bharat Ratna 2024 पर मैं लेकर के आया हूं। अभी हमने हाल ही में रिसेंटली पद्मा अवार्ड्स 2024 डिस्कस किया है। अब हम Bharat Ratna 2K24 discuss करेंगे कि इस साल Bharat Ratna किसे मिला। ठीक है, पिछले कुछ सालों से आ, हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने इस award को रोक रखा था Bharat Ratna को, लेकिन इस बार on the eve of Republic Day ये award announce किया गया है। ठीक है, तो चलिए आज हम देखते हैं इस पीपीटी में। ये रहा Bharat Ratna, एक सेकेंड, ठीक है, ये आप देख रहे हैं ये Bharat Ratna का मेडल है। ठीक है, जो कि ये इसका जो शेप है ये पीपल लीफ है ना, पीपल के पत्ते का शेप है ये। ओके, तो आज हम Bharat Ratna पूरा डिस्कस करें कि इस साल किसे मिला। ठीक है, और कुछ स्टैटिक भी Bharat Ratna से रिलेटेड कुछ स्टैटिक भी हम पढ़ेंगे, कुछ history भी पढ़ेंगे, कैसे आई, क्या हुआ, सब कुछ हम इस पीपीटी में डिस्कस करेंगे। सो video के एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा, हम साथ में कुछ जानेंगे, कुछ सीखेंगे और Bharat Ratna को डिस्कस करेंगे। Bharat Ratna hashtag two K twenty four. Okay, चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने पीपीटी की तरफ। चलिए, okay, two K twenty four Bharat Ratna. Bharat Ratna क्या है? Bharat Ratna, the Bharat Ratna जिसे हम ज्वेल ऑफ इंडिया भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? Bharat Ratna jewel of India is the highest civilian award of the Republic of India, जिसे हम लोग भारत गणराज्य भी कहते हैं। ठीक है, Bharat Ratna क्या है? एक highest civilian award है रिपब्लिक ऑफ इंडिया, भारत गणराज्य का, इंस्टीट्यूटेड ऑन 2 जनवरी 1954, है ना, 2 जनवरी 1954 में इसकी स्थापना की गई थी। The award is conferred in recognition of exceptional service या परफॉर्मेंस, यानी जब हम आ, कोई नोटेबल वर्क करते हैं जो कि बहुत ही हायर ऑर्डर का होता है, हाईएस्ट ऑर्डर का, उस केस में Bharat Ratna award दिए जाते हैं। Without distinction of race, occupation, position और सेक्स, बिना किसी मतभेद के, बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी नस्ल के भेदभाव के, बिना किसी व्यवसाय के भेदभाव के, यानी बिना किसी स्थिति परिस्थिति के भेदभाव से, और ना ही लड़का या लड़की या ना ही कुछ ऐसे सेक्स के बेस पे हम कोई भी डिस्क्रिमिनेशन, बिना किसी डिस्टिंक्शन के ये award दिया जाता है। ठीक है, award, the award was originally limited to achievement in the arts. अच्छा, Bharat Ratna award जो था वो कुछ ही फील्ड में लिमिटेड था, यानी जैसे आर्ट के फील्ड में मिलता था, लिटरेचर के फील्ड में दिया जाता था, साइंस एंड पब्लिक सर्विस के फील्ड में दिया जाता था। लेकिन इन द ईयर 2011, एट दिसंबर 2011 में इसमें क्या इंक्लूड किया गया? Any field of human endeavour, ठीक है, यानी मानव प्रयास का कोई भी क्षेत्र, मानव प्रयास का कोई भी क्षेत्र इस फील्ड में भी, है ना, यानी मानव प्रयास के किसी भी फील्ड में, किसी भी क्षेत्र में कोई बढ़ चढ़ करके काम करता है, उम्मीद से परे या बहुत हाईएस्ट ऑर्डर का काम करता है, तो उसको भी Bharat Ratna award के लिए नॉमिनेट किया जाएगा। ठीक है, आपको पता ही होगा मैक्सिमम Bharat Ratna award केवल थ्री रेसिपिएंट्स हो सकते हैं। Bharat Ratna award के केवल तीन रेसिपिएंट हो सकते हैं मैक्सिमम। ठीक है, चलिए उसको तो खैर हम अगली पे, आगे पीपीटी में डिस्कस करेंगे। चलिए I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा कि Bharat Ratna क्या है, जिसे हम ज्वेल ऑफ इंडिया भी कहते हैं। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, the recommendation for the Bharat Ratna are made by the prime minister to the president. ठीक है, यानी Bharat Ratna को जो रिकमेंडेशन होता है, यानी Bharat Ratna अवार्डी का जो भी नॉमिनेशन होता है, रिकमेंडेशन होता है, वो देता कौन है? वो प्राइम मिनिस्टर देते हैं। किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को। किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि इंडिया का प्रेसिडेंट कौन है एंड वाइस प्रेसिडेंट कौन है। ठीक है, इंडिया का president and vice president of India, दोनों आप कमेंट सेक्शन में फटाफट खटखट खटखट बताइए। ओके, ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन देते हैं Bharat Ratna के लिए with a maximum of three nominees. जैसे कि मैंने बताया केवल तीन nomination being awarded per year, जो कि हर साल केवल तीन लोग ही Bharat Ratna award से सम्मानित किए जा सकते हैं। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। The recipients receive a सनद, जिसे हम सर्टिफिकेट भी कहते हैं, साइंड बाय द प्रेसिडेंट, यानी जो Bharat Ratna अवार्डी होता है, यानी जो Bharat Ratna से सम्मानित किया जाता है जिसे, उसे एक सर्टिफिकेट मिलता है जिसमें प्रेसिडेंट के साइन होते हैं and a peepal leaf shaped medallion. जैसा कि मैंने बताया कि वो पीपल के पत्ती के शेप का एक मेडल होता है, वो रेसिपिएंट को दिया जाता है। Okay, there is no monetary grant associated with the award, और साथ ही साथ इस अवार्ड में कोई भी मनी नहीं होती है, है ना, कोई भी मॉनेटरी फंड नहीं होता है, ना ही कोई पैसे दिए जाते हैं। Bharat Ratna एक सम्मान है, ठीक है, हम पैसे देकर के सम्मान नहीं दे सकते, बल्कि प्रेसिडेंट एक सर्टिफिकेट जिसमें प्रेसिडेंट का साइन होता है और साथ ही साथ एक पीपल लीफ शेप्ड का मेडल उन्हें मिलता है विदाउट मॉनेटरी ग्रांट, ओके, बिना किसी पैसे के, कोई भी कैश इसमें नहीं होता। Bharat Ratna recipients rank seven in the Indian priority order, है ना, यानी भारत में महत्वता के ऑर्डर पे ये कौन से रैंक पर आता है? सेवेंथ। ठीक है, जो Bharat Ratna अवार्डी होते हैं वो इंडिया प्रायोरिटी ऑर्डर में सेवेंथ रैंक पर आते हैं। I hope आपको ये स्लाइड समझ में आई होगी। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं।
ओके, ठीक है, अब हम कुछ हिस्ट्री अब हम कुछ हिस्ट्री जानेंगे, कुछ स्टैटिक जानेंगे Bharat Ratna से रिलेटेड। क्या लिखा है? The first recipient of the Bharat Ratna were. अच्छा, Bharat Ratna के पहले रेसिपिएंट्स कौन थे, यानी जिन्हें Bharat Ratna से पहली बार सम्मानित किया गया था वो कौन थे? जैसे कि मैंने बताया तीन लोग, है ना, कि प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन देते हैं विद द थ्री नॉमिनीज, है ना, जिसमें तीन नॉमिनीज हो सकते हैं। तो पहली बार भी तीन लोगों को दिया गया था और वो कौन-कौन थे चलिए आज हम पढ़ते हैं। The last governor general of the dominion of India, ठीक है, इंडिया के last general governor, sorry governor general and the former chief minister of Tamil Nadu, और तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं कौन? श्री राजा गोपालाचारी। कौन? श्री राजा गोपालाचारी, जिसको हम, इनका निकनेम है मैंगो ऑफ सालेम, ठीक है, श्री राजा गोपालाचारी का निकनेम क्या है? मैंगो ऑफ सालेम, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, श्री राजा गोपालाचारी के बाद में, अ, बात ये माना जाता है कि ये, अ, जनता, अ, सॉरी, स्वतंत्र पार्टी के लीडर, फाउंडर थे। स्वतंत्र पार्टी के, स्वतंत्र पार्टी के, स्वतंत्र पार्टी के फाउंडर थे श्री राजा गोपालाचारी। और साथ ही साथ इन्होंने अपने पूरे लाइफ टाइम पे न्यूक्लियर वेपन के यूज का अपोज किया है, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन के यूज का क्या किया है, अपोज किया है, और वर्ल्ड पीस का ज्यादा सम, अ, ज्यादा समर्थक रहे हैं ये, ठीक है, विश्व शांति के समर्थक रहे हैं और न्यूक्लियर वेपन यूज करने का अपोज इन्होंने लाइफ टाइम में किया है, इसलिए इनको मैंगो ऑफ सालेम निकनेम भी दिया जाता है, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Second president and the first vice president of India, यानी भारत के दूसरे राष्ट्रपति और भारत के पहले उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को, जिनके बर्थडे पे हम लोग टीचर्स डे भी मनाते हैं, है ना, फिफ्टी, अ, सॉरी, फाइव सितंबर को, तो इनको भी Bharat Ratna award दिया गया था, यानी Bharat Ratna से इन्हें भी सम्मानित किया गया था। और तीसरे कौन थे? Nobel prize laureate and physicist C V Raman, ठीक है, सीवी रमन जो कि एक फिजिसिस्ट है और इन्हें नोबेल प्राइज भी फिजिक्स में मिल चुका है, who were honoured in 1954। जैसा कि मैंने बताया था 1954 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, सेकेंड जनवरी 1954 में इसकी स्थापना हुई थी और Nobel prize laureate physicist C V Raman ji को मिला था क्या? Bharat Ratna, ठीक है। तो पहले, पहले रेसिपिएंट्स, पहले तीन रेसिपिएंट्स कौन थे? तो हम किसका किसका नाम लेंगे? श्री राजा गोपालाचारी, जो कि पहले लास्ट, जो last governor general of dominion of India भी थे और तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। इनको हम मैंगो ऑफ सालेम के नाम से जानते हैं और ये स्वतंत्र पार्टी के फाउंडर भी रह चुके हैं। और ये अपने लाइफ में किस चीज़ का अपोज किए हैं? न्यूक्लियर वेपन के यूज का अपोज किए हैं और विश्व शांति के समर्थक में रहे हैं, ठीक है, समर्थक किया इन्होंने, समर्थ।
ठीक है, समर्थन किया। Second president and the first vice president of India, जो कि भारत के दूसरे राष्ट्रपति और पहले उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को भी Bharat Ratna से सम्मानित किया गया था। Nobel prize laureate and physicist C V Raman, और सीवी रमन जो कि एक फिजिसिस्ट थे, जो कि नोबेल प्राइज विजेता भी रह चुके हैं इस, और इनको 1954 में इस award से सम्मानित किया गया था। I hope आपको ये चीजें याद हो गई होगी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। श्री राजा गोपालाचारी से उनका निक नेम पेपर में आ सकता है, बहुत ही कम लोगों को पता होता है, इसलिए मैंने स्लाइड में रखा है, मैंगो ऑफ सालेम भी कहते हैं इनको। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ओके, अब हम पढ़ते हैं the first posthumously, है ना, यानी ऐसे पहले व्यक्ति जिन्हें मरणोपरांत Bharat Ratna award दिया गया है पॉस्थुमसली, ठीक है, जिन्हें मरने के बाद दिया जाता है। The first posthumously recipient of the Bharat Ratna was, अच्छा पहले पॉस्थुमसली रेसिपिएंट यानी पहले मरणोपरांत Bharat Ratna किन्हें मिला था? The former prime minister Lal Bahadur Shastri, यानी भारत के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, प्रधानमंत्री का इन्होंने ऑफिस भी होल्ड किया है। कौन? Lal Bahadur Shastri became the first individual to be honoured posthumously, जो कि ये पहले इकलौते हैं जिन्हें पहला पॉस्थुमसली रेसिपिएंट मिले हैं। ये पॉस्थुमसली रेसिपिएंट है Bharat Ratna के। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। The youngest recipient, ठीक है, अब Bharat Ratna का यंगेस्ट रेसिपिएंट कौन है? The god of cricket Sachin Tendulkar. ठीक है, इन्हें हम गॉड ऑफ क्रिकेट भी कहते हैं, सचिन तेंदुलकर। इन्हें 2014 में Bharat Ratna से सम्मानित किया गया था और तब ये 40 साल के थे। ठीक है, तो यानी 40 साल का एक ऐसा व्यक्ति जो कि यंगेस्ट रेसिपिएंट था Bharat Ratna award का, सचिन तेंदुलकर। ठीक है, सचिन, ऐसा माना जाता है कि सचिन तेंदुलकर की वजह से आ, क्रिकेट को काफी महत्व मिला। ठीक है, गॉड ऑफ क्रिकेट भी बोला जाता है। इन्होंने बहुत सारे सेक्रीफाइस भी किए। अगर आप इनका Bharat Ratna का जब ये रिटायरमेंट स्पीच इनकी, मैं ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि आप सचिन तेंदुलकर की रिटायरमेंट स्पीच ज़रूर सुनिए। ठीक है, कि इन्होंने कितने सेक्रीफाइस किए अपने क्रिकेट के लिए। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो आपको याद हो गया होगा पहले पॉस्टमसली रेसिपिएंट कौन थे? Former prime minister Lal Bahadur Shastri. और यंगेस्ट रेसिपिएंट कौन थे? सचिन तेंदुलकर। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ओके, the first singer यानी पहली गायक, पहली गायक रेसिपिएंट कौन थे? The first singer to be awarded was M S Subbulakshmi. कौन? एम एस सुब्बुलक्ष्मी, जिनका ये पिक्चर है, आप देख सकते हैं, मैं स्लाइड से हट जा रहा हूँ। ठीक है, फिर उसके बाद हम पढ़ते हैं the first actor, first actor recipient कौन थे, यानी पहले आ, क्या बोलते हैं एक्टर, है ना, हिंदी नहीं पता मुझे, पहले एक्टर जो कि Bharat Ratna से सम्मानित किए गए थे वो कौन थे? एम जी रामाचंद्रन। ठीक है, एम जी रामाचंद्रन, जिनकी ये फोटो आपको दिख रही होगी। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपको ये सारी चीजें याद रखनी होंगी। Bharat Ratna 2024 में मिला है तो इससे चीजें ये फर्स्ट पूछे जा सकते हैं। चलिए, Okay, Bharat Ratna has been awarded to one naturalise citizen, यानी पहली नेचुरलाइज सिटीजन, यानी जो पैदा कहीं और हुई है लेकिन लीगली वो इंडिया की सिटीजन है, है ना, जो कि मदर टेरेसा। मदर टेरेसा पैदा कहीं और हुई थी लेकिन इन्हें इंडिया का सिटीजनशिप इन्हें लीगली मिला था। तो भारत के, तो फिर मदर टेरेसा एक ऐसी नेचुरलाइज सिटीजन है जिन्हें Bharat Ratna award मिला है। ठीक है, चलिए। अच्छा, दो नॉन इंडियंस भी हैं, दो नॉन इंडियंस भी हैं जिन्हें क्या मिला है, Bharat Ratna मिला है। कौन है? अब्दुल गफ्फार खान। अब्दुल गफ्फार खान जो कि ब्रिटिश इंडिया में पैदा हुए थे लेकिन बाद में ये पाकिस्तान के सिटीजनशिप इन्हें मिली थी, यानी पाकिस्तान के नागरिक हो गए थे। तो ये नॉन इंडियंस में आ जाते हैं। तो नॉन इंडियन में अब्दुल गफ्फार खान जी को Bharat Ratna award मिला था। फिर अब आते हैं नेल्सन मंडेला, इनको तो सभी जानते होंगे, a citizen of South Africa, जो कि साउथ अफ्रीका के सिटीजन है, इनको भी Bharat Ratna award से सम्मानित किया गया था क्योंकि ये बुद्धिस्ट मूवमेंट के हिस्सेदार थे। ठीक है, ये बुद्धिस्ट मूवमेंट में इन्होंने हिस्सा लिया था। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब कुछ नोट करने वाली चीजें हैं, हम कुछ मेडल के बारे में अब पढ़ेंगे। ठीक है, इस मेडल के बारे में पढ़ेंगे। A year later the design was modified. कुछ सालों बाद, पहले ये ऐसा नहीं था लेकिन कुछ सालों बाद इसको इस तरीके से पीपल के शेप में बनाया गया। The current medal is in the shape of peepal leaf. जैसा कि मैं बता चुका हूं कि ये मेडल, हमारा जो Bharat Ratna का मेडल है, उसका उसका जो शेप है वो पीपल के पत्ते का है। ठीक है, और फिर उसके बाद क्या है, अप्रॉक्सीमेटली 59 mm लॉन्ग है ये, 48 mm वाइड है एंड 3.2 mm थोड़ा सा मोटा है। ठीक है, एंड रिम्ड इन प्लेटिनम, और प्लेटिनम में इसको जड़ा गया है। ठीक है, वेट अ सेकेंड, ठीक है, इसे प्लेटिनम में क्या किया है, जड़ा गया है। The embossed sunburst design made of platinum, आप ये देख सकते हैं ये जो डिजाइन है, है ना, एक सूर्य की डिजाइन है, जलते हुए सूर्य की डिजाइन है। The obverse side of the medal has a diameter of 16 mm with rays spreading out from, ठीक है, ये आउटर जो डायमीटर है ये, इसका जो 16 mm का डायमीटर है, साथ ही साथ with rays spreading out from 21 mm to 13 mm, ये जो रेज निकल रही हैं वो 21 mm टू 13 mm की रेंज की है from the centre of the sun, sun के सेंटर से। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा। अच्छा हाँ, और साथ ही साथ ये जो आप देख रहे हैं ये Bharat Ratna जो लिखा हुआ है ये कौन से स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है, तो ये देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है। पेपर में पूछा जा सकता है कि Bharat Ratna के, सॉरी, Bharat Ratna के award में जो नीचे Bharat Ratna लिखा गया है वो किस स्क्रिप्ट में लिखा गया, किस लिपि में लिखा गया है, तो आप कह सकते हैं कि वो देवनागरी लिपि में लिखा गया है। ठीक है, और ये जो इसमें ये जो सन बना है ये भी प्लेटिनम का ही बना है। ठीक है, तो I hope आपको ये पीपीटी, आपको ये स्लाइड समझ में आया होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, ट्वेंटी टू के ट्वेंटी फोर Bharat Ratna किसे मिला इस साल, किसे मिला on the occasion of 26 जनवरी, यानी on the eve of 26 January Republic Day, किसे अनाउंस किया गया? कर्पूरी ठाकुर। कौन? कर्पूरी ठाकुर, जो कि बिहार के रहने वाले हैं, रहने वाले थे, सॉरी, ठीक है, बिहार के, जो कि Bharat Ratna अवार्डी हैं, बट पोस्थुमसली। कौन? पोस्थुमसली, यानी मरणोपरांत इन्हें मिला। आज ये हमारे साथ नहीं है, हमारे बीच में नहीं है, लेकिन ये पोस्थुमसली इन्हें Bharat Ratna award मिला है। आइए हम इनके बारे में कुछ पढ़ते हैं। कर्पूरी ठाकुर, जिनका जन्म 24 जनवरी 1924 में हुआ था और इनकी मृत्यु 17 फरवरी 1988 में हुई थी, was an Indian politician who served two terms as the 11th Chief Minister of Bihar. Bihar के 11वें चीफ मिनिस्टर के रूप में इन्होंने दो बार चीफ मिनिस्टर का ऑफिस होल्ड किया है बिहार का। फर्स्ट फ्रॉम, पहली बार इन्होंने 1970 से 1971 का ऑफिस होल्ड किया था, एंड then from जून 1977 से 79 तक इन्होंने ऑफिस होल्ड करके रखा था चीफ मिनिस्टर का। इन 1978, 1978 में ही introduce reservation model in Bihar. ठीक है, इन्होंने ज्यादातर इन्हें इसी कारण से जाना जाता है कि इन्होंने ओबीसी यानी रिजर्वेशन कोटा जो है वो उन्होंने बिहार में इंप्लीमेंट करवाया था, बिहार गवर्नमेंट में इंप्लीमेंट करवाया था। हम पढ़ते हैं क्या, अदर बैकवर्ड क्लास की, अदर बैकवर्ड क्लास जो है वो 12% रिजर्वेशन पाएगी, मोस्ट बैकवर्ड क्लास जो है वो 8% रिजर्वेशन, वुमेन जो है 3% reservation and economically backward classes EBWS from among the upper caste got 3% reservation. ठीक है, इन स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स। तो बेसिकली इन्होंने reservation quota Bihar government jobs में इंप्लीमेंट किया था। ठीक है, कर्पूरी ठाकुर जी है, आप इनकी फोटो देख सकते हैं, ये है कर्पूरी ठाकुर जी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। I hope आपको इनके बारे में समझ में आया होगा। कर्पूरी ठाकुर जो कि बिहार से बिलोंग करते हैं और ये Bharat Ratna अवार्डी हैं टू के ट्वेंटी फोर का, और जो कि पोस्थुमसली हैं। ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है, तो आपको सारी बातें ध्यान में रखनी होगी। चलिए हम और भी चीजें पढ़ते हैं कर्पूरी ठाकुर का। Thakur served as a minister and deputy chief minister of Bihar. Thakur जो है वो मिनिस्टर और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बन, अ, का ऑफिस होल्ड किया है इन्होंने बिहार में। Before becoming the first non Congress and socialist chief minister of Bihar, ये पहले नॉन कांग्रेस सोशलिस्ट थे जो कि बिहार के चीफ मिनिस्टर बने थे। इससे पहले हाँ, ही also enforce total prohibition of alcohol, और इन्होंने बिहार में, अ, अल्कोहल का बैन लगाया था, शराब पीने का बैन लगाया था, शराब बिकने का भी बैन लगाया था। ड्यूरिंग his reign, इनके, अ, इनके कार्यकाल में many schools and colleges were established in his name, इनके नाम से काफी ज्यादा कॉलेज और स्कूल्स बनाए गए in the backward areas of Bihar, Bihar के पिछड़े क्षेत्रों में। ठीक है, I hope आपको ये स्लाइड, अ, आपको ये स्लाइड समझ में आया होगा। मेनली प्रोहिबिशन ऑफ अल्कोहल इन्होंने ही स्टार्ट किया था और साथ ही साथ इनके नाम से काफी ज्यादा कॉलेजेस और स्कूल्स बने हैं In the area of backward, ठीक है, sorry, in the backward area of Bihar, ठीक है, यानी बिहार के पिछड़े क्षेत्रों में। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Okay, extensive list of Padmashri awardees. हमने आपसे बताया था जब हम पद्मा अवार्ड्स को डिस्कस कर रहे थे कि पद्मश्री से अगर ऐसा कोई इंस्पायरिंग कैरेक्टर मुझे मिलेगा, इंस्पायरिंग कैरेक्टर ऐसा मुझे लगेगा कि वो इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो उसमें मुझे ऐसा दो लोग ऐसे लगे जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एज मैनी ऑफ 110 लोगों को मिला था। Across field have been conferred with the Padmashri, जिन्हें पद्मश्री award मिला। These include legendary singer जिन जो कि उषा उठुप जैसे लेजेंडरी सिंगर को भी पद्मश्री award मिला। लेट एक्टर जो कि अब नहीं है विजयकांत जी को भी मिला, और फॉर्मर यूपी सीएम यानी यूपी के चीफ मिनिस्टर रह चुके राम नायक जी को भी मिला है, और फॉक्सकॉन चेयरमैन यानी चेयरमैन फॉक्सकॉन के चेयरमैन योंग लिउई को भी मिला पद्मश्री। और ऐसे 34 और करेजियस unsung heroes हैं जिन्हें सेल्फलेसली यानी जो कि अपने मतलब से नहीं बल्कि पब्लिक अफेयर को लेकर के काफ़ी बढ़ चढ़ के इन्होंने काम किया, उसके लिए इनको पद्मश्री award मिला। चलिए हम पढ़ते हैं कुछ ऐसे हीरोज जो कि पद्मश्री अवार्डी डिजर्व करते थे, है ना, पद्मश्री डिजर्व करते थे, डिजर्विंग पर्सन को आज हम चलिए डिस्कस करते हैं। चलिए अबाउट चामी मुर्मू। कौन? चामी मुर्मू, अब पद्मश्री अवार्डी जो कि पद्मश्री अवार्डी है, ठीक है, इनके बारे में पढ़ते हैं। चामी मुर्मू जो कि बावन साल की महिला है, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट फ्रॉम झारखंड, जो कि कहाँ से बिलोंग करती है? झारखंड से बिलोंग करती है। Who has mobilised hundreds of women, जिन्होंने सैकड़ों औरतों को, हंड्रेड्स ऑफ वुमेन को इस चीज के लिए मोबिलाइज किया to plant over 28 lakh trees across 500 villages, यानी 500 गांवों में इन्होंने 28 लाख पेड़ लगाए with the help of hundreds of women, ठीक है, यानी वुमेन्स को लेकर के, महिलाओं को इन्होंने मोबिलाइज किया कि ये 500 गांव में जा जा करके 28 लाख पेड़ इन्होंने लगाए, जो कि काफी बड़ी बात है, ठीक है। तो ऐसे ही पर्सन जो है वो पद्मश्री award डिजर्व करते हैं। She faced initial opposition from made villagers but preserved in her mission, ठीक है। शुरुआती दौर पे जब इन्होंने ये मिशन स्टार्ट किया तो शुरुआती दौर पे गांव के कुछ पुरुष लोगों ने इनका अपोज भी किया, इनका खिलाफ भी किया, इनके खिलाफ भी रहे। Moving out of her own home when family opposed her work, ठीक है। और जब इनके खुद के फैमिली में, फैमिली ने, इनके खुद के परिवार ने जब इस चीज़ का अपोज करना स्टार्ट कर दिया, इनको रोकना स्टार्ट कर दिया, तो ये घर से निकल करके इस मिशन पे अड़ी अड़ी रही, खड़ी रही, ठीक है। इन 1996, 1996 में men destroyed 1 lakh tree she had planted, ठीक है, जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए। 1996 में बहुत से आदमियों ने, पुरुषों ने इनके लगाए हुए एक लाख पेड़ों को क्या कर दिया, खत्म कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, काट दिया। She had planted, जो कि इन्होंने लगा रखे थे। But she restarted her effort after the culprits were arrested. लेकिन जब ये कल्प्रिट्स जब अरेस्ट कर दिए गए, जब जिन्होंने ऐसा किया, अपराधी लोगों ने, उनको जब अरेस्ट कर लिया गया तो इन्होंने फिर से अपना काम रीस्टार्ट किया। ठीक है, रीस्टार्ट, जैसे कि हमने एक ट्वेल्थ फेल मूवी आई थी, ट्वेल्थ फेल में मूवी आई थी, उसमें एक डायलॉग चला था कि फिर से रीस्टार्ट करो, है ना। पेपर दिया, सब कुछ दिया, फेल हो गए, कोई बात नहीं, रीस्टार्ट करते हैं। पेपर दिया, फेल हो गए, कोई बात नहीं, रीस्टार्ट करते हैं। जितने लोगों ने ट्वेल्थ फेल मूवी देखी है उनको ये पता होगा, उनको ये पता होगा रीस्टार्ट, है ना। तो जिन्होंने नहीं देखी, मैं एक बार रिकमेंड जरूर करूंगा कि वो मूवी देखिए, वो काफी अच्छी मूवी है, काफी इंस्पायरिंग मूवी है। ठीक है, तो फिर से इन्होंने अपना काम क्या किया, रीस्टार्ट किया। She never married and devoted her life to the cause of afforestation and women empowerment. ठीक है, इन्होंने कभी शादी नहीं की और अपनी पूरी लाइफ जो है पेड़ लगाने में और महिला सशक्तिकरण में दे दी, इस मिशन में दे दी। She diversified her efforts by building watershed system for farmers, securing loans and financial independence for thousands of women. इन्होंने किसानों के जीवन में भी बहुत काम किया, हजारों महिलाओं के लिए इन्होंने लोन का इंतजाम किया, है ना, जो ताकि ये फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए। Her decades of groundwork has led Chami Murmu to be conferred the prestigious Padma Shri Award this year. तो ऐसे एफर्ट जो कि सालों से, है ना, जो कि 10 सालों से इन्होंने कर रखे थे, ऐसे एफर्ट्स, तो यही एफर्ट जो है इनको पद्मश्री अवार्डी बनाते हैं, पद्मश्री से सम्मानित इनको किया जाता है। ठीक है, I hope आपको चामी मुर्मू के बारे में समझ गया, समझ में आया होगा। काफी इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी है ये, ठीक है, काफी इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी है। ठीक है, ये डिजर्व नहीं करती तो कौन डिजर्व करता है। ठीक है, आप सोच सकते हैं 28 लाख ट्रीज इन्होंने इम्प्लांट किया, जो कि बहुत बड़ी बात है 500 गांवों में। ठीक है, क्यों? क्योंकि पेड़ से ही हमें ऑक्सीजन मिलता है। आई बात समझ में? ऑक्सीजन ही नहीं, और भी चीजें मिलती हैं पेड़ से हमें, फल मिलते हैं, दवाइयां मिलती हैं, डेली यूज की चीजें मिलती हैं। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ओके, अब आते हैं हम पार्वती बरुआ। पार्वती बरुआ जो कि another Nobel sorry notable Padmashri awardee हैं, इनके बारे में भी हम पढ़ते हैं। पार्वती बरुआ पिछले हमने किस में पढ़ा? चामी मुर्मू जी के बारे में पढ़ा, अब इनके बारे में पढ़ते हैं। 67 year old Parbati Barua, popularly known as the Hasti Kanya. ठीक है, ये प-, पार्वती बरुआ जो कि 67 ईयर ओल्ड है, ठीक है, ये लेडी, इनको हम हस्ती कन्या भी कहते हैं, हस्ती कन्या भी कहते हैं। क्यों कहते हैं वो अभी आपको समझ में आ जाएगा। Is India's first women elephant mahout from Assam, यानी ये असम से पहली ऐसी महिला है जो कि, अ, एलिफेंट महाउट है। एलिफेंट महाउट ना, अ, महाउट लोग वो होते हैं जो कि, अ, हाथियों से उनका एक रिश्ता होता है, हाथियों को वो संभालते हैं, ठीक है। हाथी आपको समझ में आ गया, जो हाथी लेकर के चलते हैं उन्हें महाउट ही तो कहते हैं। तो ये पहली महिला एलिफेंट महाउट थी असम से। She belongs to a family with centuries old links to elephants and developed deep bonds with them since childhood. ये एक ऐसे परिवार से थी, एक ऐसे क्षेत्र से थी जहां पर लोग बचपन से ही एक हाथी के साथ अपना बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है, एलिफेंट के साथ अपना बॉन्ड बनाते हैं जो, अ, हाथी के जीवन काल तक, उनके जीवन काल तक बना रहता है, ठीक है। She accomplished the feat of capturing her first elephant at the age of 14, और 14 साल की एज में इन्होंने अपना पहला हाथी चुना था and become a professional mahout in 1972, और 1972 में ये एक प्रोफेशनल महाउट, प्रोफेशनल एलिफेंट महाउट बन गई थी। Barua has immense love for elephants. Barua जो पर-, पार्वती थी, इनका एक, अ, काफी गहरा प्यार था हाथियों के साथ, कॉलिंग देम हर लवर्स। और ये जो बरुआ लोग थे ये अपने आप को एलिफेंट्स के लवर कहते हैं, ठीक है, कि हम हाथियों के लवर हैं। And spends her days caring for riding and training them, ठीक है, और अपना दिन इनके देखभालों में और इनको ट्रेन करने में बिताते हैं। She has assisted multiple state governments to tackle issue like human elephants conflicts and guiding stray elephant herds back to forest, ठीक है, और इन्होंने, अ, गवर्नमेंट की काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी, अ, पिछड़े, अ, जो कि जो हाथी अपने ग्रुप से छूट जाते हैं, है ना, जो जो हाथी अपने ग्रुप से अलग हो जाते हैं उनको वापस उनके झुंड में ले जाने के लिए गवर्नमेंट की हेल्प करी। और ऐसे बहुत सा समय आता है जिसमें हाथी जो है वो, अ, ह्यूमन, अ, अपोजिंग नेचर का हो जाता है, यानी बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ देख करके घबरा जाता है, तो वो तहस नहस करने लगता है। तो ऐसे हाथी को रेस्क्यू करने के लिए भी गवर्नमेंट ने इनकी हेल्प ली है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एक हाथी को चोट पहुंचाना या उसको गोली मारने से अच्छा है कि हम एक प्रोफेशनल महाउट को बुला करके उसको क्या करें, कंट्रोल करें, उसे, अ, उसको प्रोफेशनली, है ना, उसे प्रोफेशनली शांत करके उसे उसके ग्रुप में वापस भेजा जाए और उसे शांत किया जाए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, हाथी पे जोर इसलिए दिया जाता है हमारे इंडिया में क्योंकि हमारे इंडिया का हेरिटेज एनिमल है। जिनको नहीं पता मैं आपको बता दूं कि हमारे भारत का विरासत पशु है, हेरिटेज एनिमल है एलिफेंट, ठीक है, जो कि हमारे, अ, राजा महाराजा हाथियों की सवारी क्या करते थे, ठीक है, अपनी एक शाही हाथी चुनते थे, है ना। तो इस तरीके से ये एक हेरिटेज एनिमल है इंडिया का, इस वजह से हम इसे इतना इंपॉर्टेंस देते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। In 2003 she even had the difficult task of killing a rampaging elephant in Chhattisgarh, ठीक है।
एलिफेंट्स लवर होने के बावजूद इन्हें एक टास्क मिला था 2003 में, 2003 में एक रैम्पेजिंग एलिफेंट, एक एलिफेंट जो कि पागल हो गया था, जो कि काफ़ी डिस्ट्रॉइंग एलिफेंट बन गया था, उसका मुझे आ, मतलब उसका माइंड शायद वो हो गया था, सही जगह पे नहीं था एक तरीके से कह सकते हैं, रैम्पेजिंग एलिफेंट हो गया था, है ना। यानी रैम्पेजिंग एलिफेंट मतलब कहते हैं कि पागल सा हो गया था, ठीक है, और उस पागलपन में वो तहस महस कर रहा था हर चीजें। तो उस हाथी को मारने का भी टास्क छत्तीसगढ़ में इन्हीं को दिया गया था, जो कि इनके लिए, इनके लिए बाकियों का नहीं पता, लेकिन इनके लिए काफी ज्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है, क्योंकि ये बचपन से हाथी को प्यार करते आ रहे होते हैं, ठीक है, इस वजह से। Barua continues to live a simple lifestyle deeply tied to elephant and is called whenever wild elephants stray into human habitats. और इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी हाथी के देखभाल में और उनको ट्रेन करने में बिता दी। जब कभी गवर्नमेंट को ज़रूरत पड़ती है कि किसी हाथी को शांत किया जाए या किसी गांव में वो चला गया हो या किसी ऐसे क्षेत्र में जहां पर मोबिलाइजिंग है, यानी जहां पर लोग रहते हैं, ठीक है, उस जगह पे जा करके हाथी परेशान हो जाता है, इधर उधर मतलब चीज़ें तोड़ने फोड़ने लगता है, तो उनको भी शांत करने के लिए जब भी गवर्नमेंट को ज़रूरत मिलती थी तो वो पार्वती बरुआ जी को बुलाते थे। Her pioneering work as India's first female elephant handler and conservation effort have made Parbat Barua a deserving Padma Shri recipient this year. यही काम, यही लगन, ठीक है, और भारत की पहली एलिफेंट महाउत, जो कि इन सभी चीजें इनको एक डिजर्विंग पर्सन बनाती हैं कि ये पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित की जा सके, ठीक है। I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आई होगी। ठीक है, हमारी स्लाइड यहीं खत्म होती है। तो I hope आपको सारी बातें समझ में आई होंगी कि चामी मुर्मू जी ने क्या क्या काम किया, पार्वती बरुआ जी ने काम क्या किया। चामी मुर्मू ने, ठीक है, हंड्रेड्स ऑफ वुमेन को मोबिलाइज किया कि वो 28 लाख ट्रीज को प्लांट करे अराउंड 500 विलेज, है ना, 500 गांव में उन्होंने 28 लाख पेड़ इम्प्लांट किए। I hope आपको इस वीडियो को समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई क्वेरी, कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में उसे पूछ सकते हैं, हम विद इन अ सेकंड या विद इन अ मिनट उसका आंसर ज़रूर करेंगे, ठीक है। और एक क्वेश्चन और मैंने पिछले पद्मा अवार्ड्स में छोड़ रखा था कि एक ब्रीफ इंटर सॉरी ब्रीफ इंटरप्शन आता है पद्मा अवार्ड्स में nineteen, nineteen seventy eight to nineteen seventy nine and nineteen ninety three to nineteen ninety seven Padma awards नहीं दिए जाते हैं, उसका रीज़न क्या था, ठीक है। अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अगली जो वीडियो लेकर के आऊँगा वो इसी रीज़न पे होगा कि ऐसा क्या रीज़न हो गया था ग्लोबली या नेशनल, ऐसा क्या रीज़न था जो कि इसमें इतना ब्रीफ इंटरप्शन आया था, सेवन इयर्स जो कि पद्मा अवार्ड्स नहीं दिए गए, उसका रीज़न क्या था, ठीक है। उस वीडियो में हम डिटेल में हर एक चीज डिस्कस करेंगे विद इन आर्टिकल और सुप्रीम कोर्ट के केस के साथ, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के साथ और आर्टिकल के साथ एक ब्रीफ डिस्कशन हम उस वीडियो में लेकर के आएंगे। तो हमारे साथ बने रहिएगा, स्टे सिंक्रोनाइज विद अस, ठीक है, स्टे ट्यून्ड विद अस, हमारे साथ बने रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, तब तक के लिए stay safe and stay healthy. Thank you, bye bye.